पहली कैबनेट की आज मंदे मंदल की आज पहली बैठा हुई और जैसा की 12 फरवरी 2022 को मैंने और मेरी पार्टी ने पुत्राखंड की देखले जर्टा के समख्ध यह हमने संकल्प लिया था कि हमारी नई सरकार के गठन होते ही हम यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट पुत्राखंड के अंदर लेकर आएगे और उसके पीछे हमने कहा था कि हमारा राज्य इमाले का राज्य है गंगा का राज्य है अध्यात्व और धार्मिक केंद्र विंदू हमारा राज्य है हमारी यहां क कोई ना ऐंत्रास्टी सीमाओं से भी लगा हुआ है ऐसे में जरूरी है कि उत्राखंड राज्जी के अंदर एक ऐसा कानून होना चाहिए उस सभी के लिए समान हो और हमने उत्राखंड की देवतुली जन्ता के समक्त ये संकल्प लिया था कि हमारी सरकार के गठन होते ही हम इसे लागू करने की दिसा में कदम बढ आएंगे और एक स्टेक होल्डर्स बीदीवी से सग्य और समाज के छेत्र में जिनका बड़ा अनुभव है विविन्न छेत्रों में जिन्नोंने काम किया है उन सभी को मिलाकर एक कमेटी का हम गठन करेंगे एक उच्छिस्त्री कमेटी बनाएंगे वो कमेटी युनिफर्म स सरकार उसको लागू करेगी भारत के समीधान के अनुच्छ चवालिस में भी राज्य सरकारों के लिए इसका प्रावधान किया गया है कि राज्य सरकारे अपनी अपने प्रदेश में इस प्रकार की व्योस्ताव को लागू कर सकती और केंद्रों को प्रस्ताव भेश सकती ह माननी उस्तम नियाले के द्वारा भी इस पर लगातार नाराजगी व्यक्त की गई थी कि ये युनिफॉर्म सिबिल पोर्ड लागू नहीं हो पा रहा है इसलिए हमने तै कि आज हमारी सरकार ने आज मंत्री मंडल ने हमने तै कि हम जल से जल इसको लागू करेंगे और आज मं सम्मति से प्रस्ता और पारिद कर दिया हैं अजिस कि आज में डूस कर दिया है